Welcome to competition star. Hello dears, ये जो वीडियो है ये एसआई का आंसर की पार्ट टू है। इसमें हम लोग राज्य, छत्तीसगढ़ राज्य का सामान्य ज्ञान देखेंगे और इसमें हंड्रेड परसेंट सटीक आंसर देखेंगे, ठीक है, और सभी प्रश्नों का आंसर देखेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, कोई भी प्रश्न नहीं छोड़ेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स से ये जो है चालू हुआ है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? नक्सलवाद निम्नलिखित में से किस व्यक्ति विचारधारा से प्रेरित है? ये आप लोग को मैं पीडीएफ में दिया भी था और आप लोग को पढ़ाया था क्लास में, ठीक है। मार्क्सवाद, लेनिनवाद और माओ त्सेतुंगवाद। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आएगा। जब कम्युनिस्ट पार्टी दो भागों में बटा, पहला मार्क्स लेनिन, ठीक है, तो इसको मैं आप लोग को बताया था। तो जाहिर सी बात है दो सही है तो यहाँ तीसरा भी होगा, तो उपरोक्त डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सुबह की तलाश उपन्यास की जो रचना है इसको किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये जो लिखा गया था डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा के द्वारा, ठीक। नेक्स्ट है जाति समूह कुरुख में कुजूर उपनाम का क्या अर्थ है? देखिए कुजूर का मतलब होता है मेडिटे मेडि मेडिसिन जो प्लांट होता है उसको बोलते हैं, मेडिसिन मतलब औषधि पौधा को। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं मेडिसिनल प्लांट दिया हुआ है, देखिए medicinal plant, medicinal medicinal plant, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो ऑप्शन नंबर डी है ये सुमेलित नहीं है, ठीक है, इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मतलब केवल थ्री। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किस क्षेत्र के लिए वर्ष 2021 में छत्तीसगढ़ के डॉक्टर राधा श्याम बारले को भारत सरकार द्वारा पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कला एवं संगीत क्षेत्र में। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ देहाती कला मंडल के संस्थापक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र देशमुख। नेक्स्ट है सलवा जुडूम की शुरुआत किस वर्ष हुआ? इसको भी आप लोग को बताया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो सलवा जुडूम है ये दो हज़ार पाँच में चालू हुआ था महेंद्र कर्मा के द्वारा, ठीक है, महेंद्र कर्मा के द्वारा दो हज़ार पाँच में चालू हुआ था। नेक्स्ट है ग्राम सभा की गणपूर्ति के लिए कुल सदस्यों की संख्या डेढ़ सदस्य उपस्थित होने चाहिए। देखिए क्या बोला गया है, ग्राम सभा की गणपूर्ति के लिए कितना सदस्य उपस्थित होना चाहिए बोला है, तो पाँच प्रतिशत सदस्य, ठीक है, पाँच प्रतिशत आएगा। और यदि किसी ग्राम सभा में बैठक बुलाना है तो एक दशमलव दस मतलब जो दस प्रतिशत है उसका लिखित आवेदन होना चाहिए, लिखित आवेदन, तब जाके ग्राम सभा जो होगा बैठेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, ये एडीओ वाले को पता होगा, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, छत्तीसगढ़ राज्य में कुल कितने पुलिस थाने हैं? एकदम इजी सा क्वेश्चन था। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 428। ठीक, इससे पहले नवंबर 2000 में, ठीक है, सन 2000 में नवंबर में कितना था? तो दो सौ अंठानवे था। ठीक है, कितना था? दो सौ अंठानवे था। ये नवंबर 2000 की बात है। लेकिन जब इसका दूसरा गिनती हुआ तो 2016 जून के अनुसार, 2016 जून के अनुसार जो पुलिस थाना है उसकी जनसंख्या है 428। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 45, नेताजी सुभाष चंद्र बोस राज्य पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये जो है ये है चंद्रखुरी में। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं मिट्टी से भरा तटबंध बांध कौन सा है? तो जो मिट्टी से भरा तटबंध बांध है वो है ऑप्शन नंबर बी खेरकट्टा जलाशय। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सा जिला नर्मदा बेसिन का हिस्सा है? तो नर्मदा बेसिन का हिस्सा कौन सा है? राजनांदगांव। ठीक, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, राजनांदगांव जिला। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के किस कलचुरी शासक ने तुम्माण में शासन नहीं किया? तो कौन नहीं किया? तो पृथ्वीदेव प्रथम जो है ये नहीं किया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 49, छत्तीसगढ़ में गोधन न्याय योजना कब लागू किया गया? इसको भी आप लोग को बताया जा चुका है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 21 जुलाई 2020 को लागू किया गया। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 50, छत्तीसगढ़ का सीमावर्ती राज्य जो नक्सल प्रभावित नहीं है, तो इसका राइट आंसर, इसको भी मैं आप लोग को बताया हूँ, ठीक है, इसको भी बताया हूँ, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51, छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले में कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बरनावापारा वन्य जीव अभ्यारण्य। इसको भी कई बार आप लोग को बता चुका हूँ क्लास में। ठीक है, आप लोग को कम से कम 4 से 5 दिन में पढ़ाया, 4 से 5 दिन में बहुत सारा आप लोग का क्वेश्चन कवर हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, छत्तीसगढ़ राज्य में कृषि उत्पादन के सुनियोजित विपणन हेतु कितनी कृषि उपज मंडी एवं मंडी है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 118 क्या है? तो ये कृषि उपज उप मंडी है और 69 मंडी है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 53, छत्तीसगढ़ की वीर गाथाओं पर आधारित लोक नृत्य जिसे लोक बैले के नाम से जाना जाता है वो है पंडवानी नृत्य। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। नेक्स्ट है चीनी मीडिया ने नक्सलबाड़ी आंदोलन को क्या कहा? एकदम इजी क्वेश्चन था ये। इन्होंने क्या कहा? लोक आंदोलन। ठीक है, लोक आंदोलन कहा, मत लोक आंदोलन इसका राइट आंसर आएगा, लेकिन इन्होंने क्या कहा था? लोक क्रांति कहा था। याद रखिएगा, लोक क्रांति मतलब क्या होता है?
पीपल्स रिवॉल्यूशन, ठीक है, इसका मतलब आएगा पीपल्स रिवॉल्यूशन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, लोक आंदोलन, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 55, छत्तीसगढ़ में वन भूमि का प्रतिशत कितना था? ये भी आप लोग को बताया गया था, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, चवालीस दशमलव इक्कीस परसेंट, ठीक। नेक्स्ट है 56, दिल्ली राजहरा लौह अयस्क क्षेत्र का मालिक कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, भिलाई इस्पात जो संयंत्र है ये दल्ली राजहरा लौह अयस्क क्षेत्र का मालिक है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 57, छत्तीसगढ़ के वर्तमान पुलिस निदेशक डीजीपी कौन है बताइए। इसको मैं आप लोग को कई बार बताया हूँ, ठीक है, किसी क्वेश्चन में आप लोग को जस्ट प्रीवियस क्लास में बताया हूँ, लास्ट क्लास में आप लोग को बताया हूँ, लास्ट या सेकंड लास्ट में। Ashok Juneja, option number B इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 58, इस राज्य के नगरीय प्रशासन और विकास एवं क्या दिया हुआ है, विकास एवं एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, विभाग के मंत्री कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा doctor Shiv Kumar Dahariya, option number B इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 59, निम्नलिखित में से कौन कुरुख का वाद्य यंत्र है? तो कुरुख का जो वाद्य यंत्र है इसको भी आप लोग को मैं वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है। देखिए आप लोग को 5 क्लास बस दिया हूँ, 5 से 6 क्लास दिया हूँ ज़्यादा से ज़्यादा, तो इस क्लास में कम से कम आप लोग को बहुत सारा क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऊपर के सभी, मांदर, करताल, नांगड़, ठीक है, कुरुख वाद्य यंत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 60, तुहर पौधा तुहर द्वार कार्यक्रम का शुभारंभ कहाँ हुआ था, मतलब कब हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1 जुलाई 2020, इसको भी आप लोग को बताया गया है, ठीक है। तो ये जो 60 क्वेश्चन तक है आप लोग का छत्तीसगढ़ का था। अब बाकी जो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट में कंप्यूटर की सामान्य जानकारी देखेंगे, ठीक है। आप लोग का छत्तीसगढ़ तक का कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट में सामान्य कंप्यूटर हिंदी इंग्लिश तीनों का एक साथ देखेंगे, ठीक। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।